ओम साई नाथाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Bhakti and fun videos channel में स्वागत है। आज गुरुवार का दिन है। आज मैं आप लोग के लिए श्री साईं व्रत के नियम, उसकी पूजा विधि, उद्यापन विधि व कथा लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। श्री साईं बाबा जी के व्रत के नियम और पूजा विधि। श्री साईं बाबा का व्रत स्त्री, पुरुष और बच्चे सभी कर सकते हैं। यह व्रत किसी भी जाति का व्यक्ति कर सकता है। यह व्रत बहुत ही चमत्कारी व्रत है। साईं बाबा के पाँच, नौ, ग्यारह या इक्कीस व्रत करने से अवश्य ही मन चाहा फल प्राप्त होता है। इस व्रत को श्री साईं बाबा का नाम लेकर किसी भी गुरुवार को प्रारंभ किया जा सकता है। जिस कार्य के लिए व्रत करना हो, उसके लिए साईं बाबा जी की सच्चे मन से प्रार्थना करनी चाहिए। श्री साईं बाबा का व्रत करते समय मन में किसी के लिए भी छल, कपट व ईर्ष्या नहीं रखनी चाहिए और किसी की बुराई भी नहीं करनी चाहिए। श्री साईं बाबा की पूजा करने के लिए सबसे पहले किसी आसन पर पीला कपड़ा बिछा लेना चाहिए। उसके पश्चात उस आसन पर श्री साईं बाबा की मूर्ति या फोटो रखकर स्वच्छ जल से स्नान कराकर या साईं बाबा की फ़ोटो को पोंछकर चंदन या कुमकुम का तिलक करना चाहिए और पीले फूल या हार चढ़ाकर भोग लगाना चाहिए। भोग में किसी भी फल या मिठाई का प्रयोग किया जा सकता है। उसके पश्चात साईं बाबा जी कथा, साईं चालीसा, साईं स्मरण, साईं वावनी तथा साईं कवच आदि का पाठ करना चाहिए और अंत में साईं बाबा की आरती करके प्रसाद सभी लोगों में बांट देना चाहिए। और अगर संभव हो तो साईं मंदिर जाकर साईं बाबा के दर्शन करना चाहिए। यह व्रत दूध, चाय, मिठाई, फल या एक समय भोजन करके किया जा सकता है। अगर किसी कारणवश किसी गुरुवार को कहीं जाना पड़े, तब भी व्रत को नियमानुसार सुचारू रूप से करना चाहिए। अगर किसी कारणवश किसी गुरुवार को व्रत न कर पाएँ तो उस गुरुवार को गिनती में न लेते हुए, मन में किसी प्रकार की शंका न रखते हुए अगले गुरुवार से व्रत जारी रखना चाहिए। जब गुरुवार पूरे हो जाएं, तब व्रत का उद्यापन करें। एक बार मन्नत अनुसार व्रत पूर्ण करने के बाद आप दोबारा से व्रत आरंभ कर सकते हैं। अब मैं आपको साईं बाबा जी की उद्यापन विधि बताने जा रही हूँ। अंतिम गुरुवार को उद्यापन करना चाहिए। इसमें अपनी श्रद्धा अनुसार गरीबों को भोजन कराना चाहिए तथा साईं बाबा की पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यानवे या एक सौ एक किताबें भेंट करनी चाहिए।
जिससे साईं बाबा की महिमा का प्रचार प्रसार हो सके। किताबों को पहले पूजा में रखना चाहिए, उन पर तिलक आदि करके उन्हें सगे संबंधियों में भेंट कर देनी चाहिए, जिससे सभी को साईं बाबा के चमत्कार का ज्ञान हो और उनकी भी मनोकामना पूर्ण हो सके। अगर कोई व्यक्ति उपरोक्त विधि से व्रत करता है तो साईं बाबा उसकी मनोकामना अवश्य पूरी करते हैं। अब मैं आपको साईं बाबा जी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। कोकिला बहन और उनके पति महेश भाई शहर में रहते थे। दोनों का एक दूसरे के प्रति बड़ा प्रेम भाव था, परंतु महेश भाई का स्वभाव थोड़ा कठोर था। उन्हें शायद बोलने का ढंग न आता था। अड़ोसी पड़ोसी उनके स्वभाव से परेशान रहते थे, लेकिन कोकिला बहन बहुत ही धार्मिक स्वभाव की स्त्री थी। वह भगवान में अत्यंत विश्वास रखती थी और बिना कुछ कहे सब कुछ चुपचाप सह लेती थी। धीरे धीरे उनके पति का रोजगार ठप होता गया, कुछ भी कमाई नहीं होती थी। महेश भाई अब सारे दिन घर पर ही रहने लगे और गलत राह भी पकड़ ली थी। अब उनका स्वभाव पहले से और अधिक चिड़चिड़ा हो गया था। दोपहर का समय था। एक वृद्ध महाराज दरवाजे पर भिक्षा मांगने आए। उनके चेहरे पर अद्भुत तेज था। उन्होंने कोकिला बहन से दाल चावल की मांग की। कोकिला बहन ने साधु महाराज को दाल चावल लाकर दिए और उन्हें प्रणाम किया। साधु महाराज ने कोकिला बहन को साईं सदा सुखी रखे का आशीर्वाद दिया। तब कोकिला बहन ने कहा, महाराज, सुख अपनी किस्मत में कहाँ और अपने दुखी जीवन की सारी कहानी कह डाली। तब साधु महाराज ने साईं बाबा के नौ गुरुवार व्रत के बारे में कोकिला बहन को बताया। साईं बाबा की गुरुवार पूजा करना, एक समय भोजन या फलाहार करना, अगर हो सके तो साईं बाबा के मंदिर जाना, विधिवत उद्यापन करना, भूखों को भोजन कराना और यथाशक्ति साईं बाबा की पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यानवे या एक सौ एक पुस्तकें भेंट करना। साईं बाबा तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। कोकिला बहन ने भी अगले, अगले गुरुवार से व्रत प्रारंभ किया। अंतिम गुरुवार को गरीबों को भोजन कराया और पुस्तकें भेंट की। इससे उनके घर के झगड़े दूर हो गए। घर में बहुत शांति रहने लगी। महेश भाई के स्वभाव में भी आश्चर्यजनक बदलाव आने लगा था। उनका रोजगार फिर से चलने लगा। कुछ ही दिनों में उनके दुख दूर हो गए और वो सुखी जीवन व्यतीत करने लगे। एक दिन कोकिला बहन के जेठ जेठानी उनसे मिलने आए और बातों ही बातों में उन्होंने बताया कि उनके बच्चे पढ़ाई नहीं करते, दिनों दिन बिगड़ते जा रहे हैं, परीक्षा में भी फेल हो गए हैं। तब कोकिला बहन ने उन्हें गुरुवार के व्रत के बारे में बताया और कहा कि साईं बाबा के आशीर्वाद से बच्चे अच्छी तरह पढ़ पाएंगे और कहना भी मानेंगे, पर उन पर पूर्ण रूप से श्रद्धा व विश्वास रखना जरूरी है। साईं बाबा सबकी सहायता करते हैं। तो उनकी जेठानी ने कोकिला बहन से व्रत की विधि पूछी। कोकिला बहन ने उन्हें साई व्रत की पूरी विधि बताई और कहा कि यह व्रत स्त्री पुरुष एवं बच्चे सभी कर सकते हैं। कुछ दिन बाद उनकी जेठानी का पत्र आया कि उनके बच्चे साईं बाबा की कृपा से पढ़ने लगे हैं और परीक्षा में अव्वल भी आए हैं। उन्होंने पुस्तकें अपनी सहेलियों और जेठ के मित्रों को भेंट की, जिससे उनकी लड़की की शादी भी साईं बाबा की कृपा से हो गई, जिसकी वजह से उनकी सहेली बहुत दिनों से परेशान थी। सभी समझ गए थे साईं बाबा की महिमा महान है। साईं बाबा जैसे आप सब पर प्रश्न होते हैं, वैसे हम पर भी होना और अपनी कृपा बनाए रखना। साईं बाबा की जय। अगर आप सभी को मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लीज़ सपोर्ट करें। Thank you.